नमस्कार दोस्तों स्वागा थाब सभी का हमार यूटूब चैनल अब्जेक्टिव सेंटर पर इस वीडियो में हम लोग देखेंगे प्रिविएस येर के आये हुए कोशन जो कि भेल गेल सेल और और भी फिर एनपीसिया याल एनटीपीसी इन सभी में आये हुए प्रिविए है चत्य डृट का स्ट्रींज कितना रखा जाता है आप चाहरी से पंद्रे डिज्डीदी 25 फित डिंडीदी trap देखेंज में जो भेल दो में से एंगल रखते हैं उसके मान होता है साथ से फंद्रे डिग्री रखते हैं तो कर जो लीप डेरियन्स से yamura रखते हैं वह सथ से फंद्रे डिग्री तक रखते हैं यह हमारा 21 भेल फिटर में एक वो कोशन ठाव दूसरा कोशन है वेन दा लोड आप बेरिंग इच केरीड बाइड डारेक्ट सरफेस तो सरफेस कांटेक्ट रिज़ काल्ड गृत बेरिंग का भार सताह संपर्क तक प्रत्यच्च्च्च्च्च द्वरा वहित किया जाता है तो उसे हम लोग क् कंडिशन कहते हैं यानि कि सूस की स्थिति कहते हैं तो यहां पर हमारा सी अंसर करेक्ट हो जाएगा क YOUR ग्र्राइग कंडिशन यह हमारा इस त्रोई डिजल मेकेनिक में आ एल हुवो कोश्चेन था तीसरा कोश्चेन है ने उलय में से कौन सी काउण सक्रिकरियया चाहिं प्रजोल है तो चाहिए प्रजोलन चौंस PCs इक्जास्ट सेक्षन कम्प्रेशन पामर तो देखी जो चिंगारी प्रजूलन होता है यह हमारा पाउमर में आता है तो यहाँ अपर हमारा डियांस तर करेक्ट हो जाएगा पाउमर चौथा कोशन है ल्यूब आयल में कारबन होने का कारण क्या है आपसन है धूलकणों का मिस्रित होना ल्यूब आयल का विखंडन आयल संप को देखकर जली हुई गैसों के साथ ल्यूब आयल का मिस्रित होना तो ल्यूब आयल में कारबन होने का जो कारण होता है वह होता है क जलू ही गईसों के साथ है लूब आयल का मिस्रित होना यह हमारा और भी एलपी अजमेर में वो कोशन था पांचवां कोशन है फार ए नाइन पलाई दा थिकने साथ प्लाइवूड इज नाइन पलाई के लिए प्लाइवूड की मोटाई क्या होती है आपसे नौई अम्यम सोले अम्यम 22 अम्यम उप्रोक्त में से कोई नहीं यह हमारा इसरो टेकनिसियन भी कारपेंटर में आएगवा कोशन है तो देखिए कि ना मोटाई रहती है वह रहता हैनतों इसका प्रीवं करेंग ughने के लिए उचाहिए अग त्सक्त merchant करते हैं तो कि लिए आपको बताना है देखिए जो प्रेंडर होता है इसका हम लोग ताप मापने के लिए हम लोग प्यारो मेटर का परियोग करते हैं उचाई हाध दता है नहीं गहराई भी नहीं है तो यहां पर नापने के लिए हम लोग यूज करते हैं यह अमारा डियाव टर्टनर में आई वह कोशन था सात्नों कोशन है कि is screw pitch gauge का परियोग हम लोग कहांNA करते हैं आप सो नेवट डीओ मिटक करने के लिए चूड़ी का बाहरी ब्यास डियाद करने के लिए चूड़ी की पिछ गयाद करने करने के लिए चूड़ी की गहराई गयाद करने के लिए हमारा RRB तो देखे जो इसका परियोग हम लोग करते हैं चूड़ी की पिच गयात करने में हम लोग इसकूरूपीच गेज का परियोग कहते हैं यहां पर हमारा सी अंसर करेक्ट हो जाएगा सब लोग कमेंट बाक्स में अपना अंसर करते रहें और वीडियो अगर आपको अच्छा करण है जो इस दोस से संबंधित नहीं है तो देखिए इस्टाक का चीपकन एक दोस है जिसे निम्न में से कौन से करण इस दोस संबंधित नहीं है तो यही आपको बताना है तो इस्टाक की लंबाय बहुत कम होना इस दोस से संबंधित नहीं है यहां पर हमारे डी आंसर कर इनमें से जिस करण से यह दो संबंधित नहीं हो है कि इस्टाक की जो लंबा होती है बहुत कम है कि माइल्ड इस्टिल में कार्बान की परसेंटेज मात्रा कितनी होती है तो देखे जो माइल्ड इस्टिल होता है इसमें जो कार्बान की परसेंटेज मात्रा रखी जाती है तो यह 0.07 से 0.25 रहता है माइल्ड इस्टिल में कार्बान की परसेंटेज मात्रा तो यहां पर हमार इसके उनुपात में रहता है तो यहां पर हमारा सी अंसर करेक्ट हो जाएगे एक उनुपात में जर्णो ठीपर का उनुपात रहता है ग्यारे नमबर का कोशन है इसके क्या है उपर पूरी लंबाई में चूड़ी होती है इसके दोनों शिरूपर चूड़ीयां होती है जबकि बीच का भाग प्लेन होता है कि दोनों शिरूपर चूड़ीयां होती है जबकि बीच का भाग होता है यहां पर हमारा भी आंसर करेक्ट होगा बारे नमबर कोशन है कि फ्लाट हेड बनाने के लिए रिवेट की लंबाई क्या रखी जाती है तो देखिए फ्लाट हेड बनाने के लिए जो रिवेट की लंबाई रखी जाती है वह रखा जाता है एक कैपिटल टी पलस इसमाल डी इंटू 0.8 तू 1.2 तेरे नमबर कोश्चन है जो कि DRDU मसीनिस्ट में आई हुआ कोश्चन है और RRB भूनेसवर यल्पी में भी आई हुआ कोश्चन है कि किस जुगाल को ड्रीलिंग एम रीमिंग कार्यूं में परियोग करते हैं आपसान है जिग, फिक्सचर, युक्ति, भूस तो देखिए ड्रीलिंग और रीमिंग के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं फिक्सचर का परियोग करते हैं यह उससे पकड़ना के लिए हम लोग ड्रीलिंग और रीमिंग करते समय हमें फिक्स करने की जरूरत पड़ती है तो लेकिल की जो छमता होती है वह Q1 – Q2 upon Q1 होता है या इसली को 1 – q2 upon q1 होता है छमता यहीं पे आपको मिल जाएगा 1 – T2 upon T1 भी मिल जाएगा तो आपको कोई भी यहाँ पर हीट दिया hazin करेक्ट आंसर हों जाएगा यहाँ पर यहाँ पर आपको टी-1 भी आपको आंसर में मिल सकता है तो आप लोग उसे भी टिक कर सकते हैं अगर क्यूंग के फार में नहीं है टमप्रेजर के फार में है तो फंदर नममर कोशचन कि कि किस्धा हुद को बना होता है आप सेने अब जाएगां काई स्टील क का बना yapıyor हुविटीज मौर विश्कस ल्यूब आयल कौन सा अधिक kysयान ल्यूब आयल है तो देखिए जो लियुक्त होता है यह हमारा होता है सेटे यह होता है हमारा अधिक लियुक्त हो जाएगा हमारा इस तरह मेकनिक में वह वो कोशन था सत्रे नमबर का कोश्चन है देचेंज गिया रेशियो टू कट ए थ्रेड आफ सेवन बाइ सिस्टीन इंच लेड आन ए लेथ विथ लेड इस्कुरू आफ फोर थ्रेड पर इंच एक राज जिसकी लेट पेंच पर चार चूड़ी प्रतींच है उस पर साथ बटा सोले इंच की चूड़ी काटने के लिए गीर बदला अनुपात क्या होगा देखिए जो इसका जो अनुपात होगा यह रहता है कि ड्राइवर बटे ड्रीवन इक्वाल टू सत्तर बटा चालिस हो जाएगा यहां पर सी अंसर क्रेक्ट होगा अठारे नंबर कोशन है कि सूची फर्ष्ट और सूची सिकंड को मिलान करना है तो देखिए एक तरफ दिया है आपका एनिमो मीटर सिस्मोग्राफ बैरो मीटर हाइग गुरू मीटर और दूसरे तरफ है भूकंप वाई मंडली इदा वाई वेग और अर्था तो देखिए आपकल कि यानिमो मीटेर हम लोग नापते हैं कि यह हमारा ए से चला जाएगा और सिस्मोगलाफ होज जाएगा defense ज्वार और यह हमारा लगों मीटर होजएं 3124 यानिक आप्सन नंबर D यहाँ पर करेक्ट होगा 18 का D अंसर यहाँ पर करेक्ट होगा 19 नंबर का कोशन है किसके मापन के लिए पलंक गेज का उप्योग होता है आप से चूरी का फिरे कोनबेळन के छे मापने वहां कर सकते हैं तो पलक गेज का प्रेग हम लोग बेलन के छे मापने में कर सकते हैं बेलन के छे लिखा है या फिर होल रहे तो महाँ पन होल भी सही होगा हथवडे का नेत्र छिद्र कैसा होता है आपने सीधा दोनों सिरों से पतला सामने के छोर से पतला हैंडल के अंत में पतला देखिए जो हथवडे का जो आई होल होता है इसका जो आकार होता है यह दोनों सिरों से पतला होता है तो यहां पियांसर करेक्ट हो जाएगा दोनों सिरों से पतला होता है यह हमारा DRDO, Machinist, UP, Arbinal TGT2 Fitter में आई वह कोशन था 21 नमबर कोशन है कि कास्ट आयरन कौन सी भठी में तयार की जाती है तो देखें जो कास्ट आयरन होता है यह हमारा किसमें होता है क्यूपोल अफ फर्नेस में और जो हमारा होता है 12 नमबर कोशन है कि मेंडरल किस धावत का बना होता है आपसे ने कास्ट आयरन, mild steel,osium, high carbon steel देखें, जो मेंडरल रहता है यह हमारा किसका बना जाता है? High carbon steel का मेंडरल बनाया जाता है कि हमारा एन्हारी नमोद बनाने के लिए अंदर का कि लिए तो देखे सलर्टिं मसीन में क्या हुता है कि हम लोग जिस आपरेशन के लिए यूज करते हैं तो इसका प्रिएक करते हैं के शाफ्ट पर वूड्र आप की वेड बनाने के लिए करते हैं तो नहीं है पर हमारे सी अंसर करेक्ट होगा 24 नमबर कोश्चन है दा पाइप जनरली यूज्ट इन वाटर सप्लाई में लाइन इज जल संच्रण की मुख खिलान के लिए समानते कंस पाइप परियोग किया जाता है आप तो नहीं 25 नमबर कोश्चन है कि हैंड फाइल कैसी होता है आप सान है चोणाई में टेपर मोटाई में समानतर चोणाई में समानतर चोणाई में समानतर मोटाई में टेपर तो देखे जो हैंड फाइल होती है यह क्या होता है कि चोणाई में समानतर और मोटाई में टेपर होता है तो य इच्वाप कि तरफ बी सिस टीस याने कि बाटम गठ रण से से टाप्ड वेलadoreी तरफ इस नीचे की तरफ म्तिया अरु बी दोनों तरफ देखें कमपरेशन स्ट्रोक में क्या होता है पितन चलता है वह हमारा चलता है बीसिसे टी डेशी की तरफ तो यानि की बाट्म डेट सेंटर से टाप डेट सेंटर की योग चलता है यहाँ पर हमारा बी आंसर करेक्ट होगा 27 नमबर कोशन है कि air cleaner लगा होता है तो air cleaner कहाँ पर लगा होता है आपको बताना आपसों ने चोक वालु के साथ एयर हारन पर मीटरिंग जेट के साथ मेन नाजल पर है तो एयर जो क्लीनर लगा होता है यह लगा होता है एयर हारन पर यहाँ पर हमारा भी अंसर करेक्ट हो जागे एयर हारन पर एयर क्लीनर लगा होता है यह हमारा अरार भी सिकंद्राबाद एलपी में आया हूँ कोशन था ह क्या है तो देखिए हबन क्या है आप से इक बिद्धुतार है यह करक्त helpedION होता है यह क्या है एक कोई कोहीं नहीं तो देखेंता यह revelation क्या एंक यहमारा एक आंतरिष दुरुूबीण उक तों टीन नंबर कोस्टन तो देखिए एक उपाध के चल जबड़े चलते नहीं है तो देखिए एक उपाध के चल जबड़े चलते नहीं है हालांकी धूरी चालू हो गए इसका करण यह होता है कि धूरी पिन तूट गया है याने कि इस पिंडल पिन इस ब्रोकेन यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा आपसो नंबर बे तीस नंबर कोश्चन है कि डेसिबल क्या है आपको नहीं एक पाध्ययंत्र है सोर का तरंग दैर है ध्वण्य स्थर का यह माप है एक संगीत स्वरक है जो देखिए ऑसतर की एक माप होती है तो हमारे सी अंसर करेट हो जाईगा कि धून का हम लोग मापन करते हैं वह हम लोगों यह 3.1 नंबर कोश्चन है काउंट देफ्ट माइक्रोमीटर का अलपत्मां के कितना होता है है इसको जो अलपत मांग होता हुए 0.01 mm होता है यह हमारा डिमर्स मेंटेनर फिटर में वो कोशन है तो यहां पर हमारा डियांसर करेक्ट होगा 32 नमर कोशन है त्या कारेक्टर इस्टिक डैट इनेबल वन मैटेरियल टू कट अनदर इज इस रिलेटिव एक विशेष्टा ज इक पदार्फ दूसरे को कार सकता है तो वह हमारा क्या कहलाता है हार डेनिज कहलाता है हाडशने के कारण है इakers नमर कोशन है जिसमें इसटिल को इसके कारवन पदार्त के आधार पर एक उपयुक्त तापमान पर गरम और परयाप्त समय के लिए रखा जाता और फिर भठी में ही धीरे धीरे ठंडा कि जाता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं आप से टेंपरिंग अनीलिंग नार्मलाजिंग हर्ड़निंग तो देखिए अगर क्या है कि अगर तापमान तक गरम करते हैं और परयाप्त समय के लिए हम लोग रखते हैं उसे फिर भठी में अगर धीरे धीरे ठंडा करेंगे तो हमारा अनीलिंग प्रासेस कहलाता है अगर उसे हम लोग बाहर निकाल के और रूम टंप्रेचर पर ठंडा करें तो हमारा नार्मलाइजिंग कहलाता है तो यहां पर कह रहा है कि बठी में धीरे धीरे ठंडा किया जा रहा है तो हमारा अनीलिंग कहला अगर रूम टंप्रेचर पर ठंडा किया जाता है तो हमारा नार्मलाइजिंग कहलाता है यहां पर हमारा भी आंसर करेक्ट होगा यह हमारा यूपी आर्विनार्ट टेजी टूटूट फिटर में वा कोशन है तो जो एक मीलिंग करतन समगरी नहीं है तो जो एक मीलिंग करतन समगरी नहीं है वह हमारा है और को जाँ है कि इस अन्सर पिट होती है कि नहीं होता है यह साथ के साथ गूंते है तथा आगे पीछह भी स्लाइड करती है तो देखें यहाप यहां पर होता है यह साट नहीं होता है pioneer दूरी सीध में फिट होती यह साफ्ट के साथ घूमती है तथा आगे पीछे भी सलाइड करती है यह हमारा आई ओफ फिटर में आए वो कोश्चन है मैं में अब्पी नंबर कोश्चन है कि has the fike Title आपिस्का करते हैं हिस्गे ना जुक कार की करने के लिए वकर करका सतहों पर लिग करने के लिए लकड़े चमड़े की परीव करने के लिए देखे जो रेस फाइल होता है इसका परियोग को आपане हो वह लकड़ी और चमड़ी की फाइलिंग करने के लिए हम लोग रस फाइल का परियोग करते हैं यह हमारा डीमर्सी मेंटेनर फिटर में आई वो कोशन था यह हमारा आडिनेंस फैक्टरी में फिटर इटार सी में वो कोशन है कि फ्यूल इंजेक्शन पंप में मुख्य भाग क अगा 30今 में marriage कोशन है कि आईसे इंजन में मात्र एक संबंधित नहीं है तो आईसे इंजन से कौन सा संबंधित नहीं है यह आपको बताना है आपसव एक सींग में में सीं टिश्ट्रि änरु से संबंधित देखिए कि से रहती है कि कम समय के लिए उच्छ voltage के छमता यहां पर म Apparently आप समय के लिए उच्छ voltage की छमता हो। connect पर उलकूप तो अगर जल जम गया है यानि कि बरफ कर लिए तो उसका लख जाता है अगर वही बरफ मिखाल जाए तो उसका लख मिख कर लोगल। कर references जाता है, कि कि बेवल फ्रोटेक्टर को उपइयोग कहां पर लोग करते हैं है, जो देखिए जो भी प्रोटेक्टर होता है, इसका प्रेग्अ हम लोग, अगल मापने में कहाते हैं, चीह आंपлем हमारा डी, को थिरालिस नम्बर कोश्जन itt형 इस ऑफ्पोरी जब क्या मार्ड रहते हैं अधिको अधिक चो धिते हैं तैम्बल की जियो बेखो बैरल यह स्लिव की जियरो जाति हैं यहां पर हमारा 43 का भी आंसर करेक्ट होगा 44-अबर का क्चेन है ये यदी धी धाथम यंदा नियो हो तो करतन गति उच्छ हो तो किस Jewish नाम ने अवित्रत चिप बनते हैं चिप और्बबंते हैं अभितरत चिप सब्सक्त किनारे के साथ बनते हैं उप्रोक्त में से कोई नहीं तो देखें याद इधात में तन्न हो और करतन गाती उच्छ हो तो क्या होता है कि अविरत चीप बनते हैं तो हमारा यहां पर यह अंसर करेक्ट हो जाएगा यह हमारा करने के बाद हम लोग उस पर टेंपरिंग करते हैं तो अगर आपको टेंपरिंग करने से पहले आपको हार्डेनिंग करना जरूरी होता है कि लृष नमपर koos कैं कि इलेक्ट्रो डिसचार्ज मशी elle कमें कैंटिंग टूल किसका बना होता है तो जो two अधिक करें परियोग करते है हमारा प्लेज़ रहता है कि तो यहां पर प्रवार आंसर करेख्ट होजाएगा गतालिस ने करते हैं इस वांग का दूसरा नाम क्या होता है यहां पर द्रव के प्रवाय को नियंत्यत करने के लिए नहीं करते हैं इस वाल्व को जो दूसरा नाम होता है इस वाल्व होता है यहां यहां पर डियांसर करेक्ट होगा फुट्टी नामबर कोशन है कि नीडल फाइल लंबाई में कैसी होती है आप सने 50-500 mm सब्सक्राइब देखिए जो नीडल फाइल होता है यानि कि नीडल रेती यह लंबाई में जो मार्केट मुपलब्द होता है वह 120-180 mm में यानि कि 12-18 cm के लंबाई में उपलब्द होता है यहां हमारा डियांसर करेक्ट होगा 50 नंबर कोशन है कि सबसे नीचले वाले भाग का नाम क्या है आप सा cap 12 उभाट प्रिष्टन इसकॉरट तो पिश्तन के सबसे नीचे वाला जो भाग राता है वो हमारा पिश्टन कर्ट कहलाता है तो नहां भी यहां पर हमारा जांसर करेक्ट होगा दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप हमारे चनल पर नहीं तो चनल को सब्सक्राइब कर लें अर्जिन लोग ने वीडियो को शेयर कर दें कि की फ्यप्ट्टी Carn has Sprite अहां कि अधिक Supply Ratina का होना टायर के लिए क्या क्या सूचित करता है अब दुब उपर्च पुझेडा होना चायर के उचीत करता है कि में मंकैनिक कोशन है कि प्रिवेंटीटिव उप्रमसीन के क्या होता है कि मसीननों और उपकरन निर्चन होता है कि जाता है cake- सब्गो सब्षकरह Еज उत्वारों कि पूरी मरमत यह भी सही है यहाँ पर दी आंसर करेक्ट हो जाएगा आला देज त्रिपन नंबर कोशन है हुँ इनिवेंटेड एलसीडी प्रोजेक्टर एलसीडी प्रोजेक्टर का आविस्कार किस ने किया था आप से जिन डाल गोफ ब्रेडन इच डागलस एंजल बर्ट फ्रेडरि को फैगिन तो देखिए जो एलसीडी प्रोजेक्टर था इसका निर्मा इसका जो आविस्कार किया था वह जीन डाल गोफ ने किया था तो यहाँ हमारा त्रिपन के आंसर करेक्ट होगा चोवन नंबर कोशन है कि केंद्र पंच की नो का कौन समानते कितना होता है डिग्री म तो देखिए यहाँ पर कहीं कहीं पर देखिए पी सीडी प्रिपनच जो होता है प्रिपनच वह अमारा वोता है 30 डिग्री जो सेंटर पंच होता है हमारा होता है सिस्टी डिग्री का एंगे स्वशरीग पिडिसी प्रिकपंच होता है अमारा 30 डिगरी डार्ट होता है 60 डिगरी और सेंटर जो होता है यह हमारा 90 डिगरी होता है तो प्रिकट डार्ट सेंटर भी 30--, 90 होता है मैं तो यहाँ पर देखिएých तोawn-rics 10 बूक में और जो Center पंच होता है यह साथ या नबे डिगरी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा देकिन कहीं-कहींप एगर यह अलग-अलग रहते हैं जैसे 60 और 90 तो यहाँ पर हमारा 90 डिगरी करेक्ट होता, तो अगर Center पंच रहते है तो 90 डिगरी करेक्ट होता पच्पन नमबर कोशन है कि वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर मेजर अब टू वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर क्या मापता है मतलब कितने भाग तक माप सकता है तो देखिए जो वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर राता है इसके द्वारा हम लोग एक डेगरी का प्रहमा भाग म इन दा मैनुफैक्टिरिंग आप पैरलल सेंख ड्रिल समना अंतर सेंख ड्रिल बनाने के लिए कौन सी धावत का परियोग किया जाता आपसे ने मीडियम करपन इस्टिल हाइज स्पीड इस्टिल काश्ट आयरन माइल्ड इस्टिल यह हमारे डिमर्सी मेंटेनर फिटर में हैं वह हमारा रहता है हाई स्पीड इस्टिल यहां पर हमारे बीयांसर करेक्ट हो जाएगा हाई स्पीड इस्टिल संतावन नामबर कोश्चन है कि माइल्ड इस्टिल पारटों या सीटों पर जिंक की परत चड़ाने को हम लोग क्या करते हैं तो अगर जिंक की परत चड़ा रहे हैं तो वह हमारा गैल्वनाइजिंग प्रासेस कहलाता है और यह होता है गैल्वनाइजिंग यह हमारा भेल में वह कोश्चन था अब यह देखिए हमारा अरार्वी को एल्पी गवरक प्रम्याइब कोश्चन है कि ग्राइंडर पर लिखी मानक सब्दावली डब्लू एफोटी सिक्स के फाइफ वी सत्रे में वी का प्रकार ह् Sun 59 नawa कॉश्चन एक एक और प्रकार यह दो आपको हम लोग क्या बोलते हैं mam pop का presence यहां फिरंडर प्रक्रेक्ट हो जाएगा विदिमें से पूरूट साथ नमबर कोश्चन है कि यह बंद करने के लिए किस फिटिंग वस्त का परियुक किया जाता आप सन्य रिडूशर यूनियन प्लग कॉपलिंग तो पाइप को एक सीरे से बंद करने के लिए हम लोग जो फिटिंग तूली उच करते हैं या कट होते हैं देखें डुबल कट्राइथी में जो उबकट होते हैं यह होते हैं 60 दिगरी के एंगल पर यहां पर हमारा साठ करेक्ट आंशर हो जाएगा हापसा नमबर दे हमारा भेल हैदराबाद फिटर में वह कॉच्छन था 62 कोश्वन है कि डीजल इंजिनों के संबंद में कौन सो कथन सही है आप तो ने करनेक्टिंग राड़ piston और क्रूं करेंकिंग राड़ को Colombia को जोड़ता है नहीं है लिए एक जचन गरेंकिंक होता है यह पिश्टन सो जो जोड़ने का करता है तो कनेक्टिंग राट जो किसको किसको जोड़े रहता है पिश्टन और क्रेंक साफ्ट को कनेक्टिंग राट जोड़ता है यह हमारा डिया डिया डियो मोटर मेकैनिक में वह कोश्चन है क्लाच प्लेट के दोनों तरफ किस पदार्थ की लाइनिंग बनी होती है वह रहता है कार के के भी अज़िए फैब्रिक एस्वेस्टेस की चमले की इंसा भी रहती है जब पानी को 0 डिगरी सल्सेस से 10 डिगरी सल्सेस तक गरम किया जाता है तब इसका एतन क्या होता है तो देखिए जब पानी को हम लोग 0 डिगरी सल्सेस से 10 डिगरी सल्सेस तक गरम करते हैं तो क्या होता है कि पहले घरता है और फिर बढ़ता है इसका एतन जो होता है पहले घरता है फिर बढ़ता है 65 नमर कोश्चन है कि रेल पत में फिस पलेट का काम क्या है आप सोने दोनों पतरियों को जोड़े रखना रेल गाली के दो डिबों को जोड़ना डिबबे के पाजे को सही धंग से निर्देशित करना उपरोगत सभी तो रेल पत में फिस पलेट का जो काम होता है वह अव्य तक दोनों पटर्यों को जोड़े रखने का काम, फिस प्लेट करता है, छाज़़न नमर कोस्टन है, कि स्क्रैपर का परियोग कहाँ पर किया जाता है, आप लिए फाईलिंग के लिए खुरचने के लिए ड्रीलिंग के लिए, तो स्क्रैपर का जो हम लोग क्या होती है देखे जो वर्णियर बोल प्रोटेक्टर होता है इसकी जो कुरेशी होती है यानि कि सटीक्ता होती है वह पांच मिनट होता है तो जो मिस्रधात नहीं है वह है हमारा तावा तावा यह होता है सी यू यह हमारा धात हुए बाकि श्टीर पीतल और ब्रॉंज यह हमारा मिस्र धात हुए 69 नमबर कोशन है कि लेथ स्पिंडल है गाट लेथ स्पिंडल में क्या होता आपसा ने इंटर्नल थ्रेड एक्स्टर्नल थ्रेड टेपर थ्रेड नो थ्रेड देखे जो लेथ स्पिंडल रहता है इसमें क्या होता है इक्स्टर्नल थ्रेड होता है तो यहां पर हमारा भी अ खंप सतल के और क्षंहें क्या होता है अब तो प्रत्यास्त ग्रानींग चत बनाने के लिए जो प्रयोग तो होता है यहां पर हमारा प्रेख्ट होगा यह हमारा इसerson हाई वह कोशन था कातर नम्र कोशन है कि प्रडाली में 18 कोट की आधार भूट टोलरेंस को परदर्सित किया जाता है किससे देखिए जो 18 कोट की जो आधार भूट टोलरेंस होती है उस पर जो हम लोग ब्यक्त करते हैं वह आई टी 01 जो आई टू जीरो टू से ऐसे 008 आए टी सोले तक हम लोग करते हैं तो यहां पर हमारा कि यह अंसर करेक्ट होगा बात्ता नंबर कोश्चन है समानता है फाइन लैपिंग एलाउंस कितना दिया जाता है तो देखें जो फाइन लैपिंग एलाउंस दिया जाता है वह रहता है 0.005 mm से 0.01 mm तक दिया जाता है तो देखें जो पाइप वाइस होता है यह पाइप को चार बिंदू पर पकड़ता है तो यह पाइप को चार बिंदू पर पकड़ता है चौता नंबर कोशन है कि पिश्टन के टीडी सी याने की टाप डेट सेंटर से बाटन डेट सेंटर के बीच चूसित गैस का आयतन क्या कहलाता है यह कहलाता है स्वेप्ट वैलूम यह हमारा आरडिनेंस फेक्टर रिटार्स में है वह कोशन था पचाता नंबर कोश्चन है कुछ गाड़ियों में इंजिन की सकती को पिछले एक्सलों के साथ साथ अगले एक्सलों में भी बांट देने की विवस्ता की जाती है ऐसी गाड़ियां क्या कहलाती है आप तो नहीं इंजिन की सकती को पिछले एक्सलों के साथ अगले एक्सलों में भी बांट देने की विवस्ता होती है ऐसी गाड़ियां जो होती है वह फोर इंटू फोर विल ड्राइब कहलाती है तो यहां पर हमारा दी अंसर करेक्ट हो जाएगा यह हमारे डियो मोटर मेकेनिक में यह व दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो दो ड्राइक लिए अगर आप हमारे चल्लेंप्र मैं यह जो स्रवाधिक चालक होता है वह होता है पारा यानि की मरकरी मरकरी होता है यहां पर करेक्ट आंसर सदात्ता नमबर कोश्चन है कारपेंटर पेंसिल यूजुली इस इन डडडडडड क्रास सेक्षन एक बढ़ाई का पेंसिल समयते हैं किस क्रास सेक्षन का होता आप सेने सर्कुलर, ट्रेंगुलर, अंडाकर उपरवक्त में से कोई नहीं तो एक बढ़ाई का पेंसिल होता है यह समानते हैं जिस क्रास सेक्षन में होता है और अंडाकर होता है यानि कि ओवल यहाँ पर करेक्ष आंसर होगा अंडाकर अठात्ता नमबर कोशन है इंक्लूडड एंगल आप दा सेंटर पंच is सेंटर पंच का अंतरविस्ट एंगल कितना होता है तो यहां पर देखी जो सेंटर पंच होता है देखिए प्रिक डाट और सेंटर यह होता है तीन पंच तो देखिए ए जो होता है प्रिक पंच पंच होता ही हमारा 30 डिग्री डाट पंच होता है हमारा 90 डिग्री तो प्रिक डाट 53ab और 48 पर यहां पर d stereo न ओंत्र होगा स्योगी नूंबर कोस्चन है डी रेट्चिय अफ और यहां पर हमारा भी आंसर करेक्ट होगा और ज्यादा तर यहीं नूट्रल फ्लेम ही यूज की जाती है इताफ करट करता है वह हमारा यहां एक सेंटर का पार्ट होता है है वह हमारा क्या है और वर जबकि सेडल फीड्राड अर्लेड इस्कूरी हमारा लेट सेंटर का पार्ट होता है अब यह सब्सक्राइब करते हैं वह होता है कुझी तो यहाँ पर हमारा डी आंसर क्रेक्ट हो जाएगा कुझी कि जिस दिशा में फिनिसिंग की होती है उससे हम लोग क्या कहते हैं आप साना ले फिल्स और वैली वैविनेस तो जाब की सत्य जिस दिशा में फिनिसिंग की जाती है उससे हम लोग क्या बोलते हैं ले बोलते हैं तो जिस दिशा में फिनिसिंग की जाती है उससे हम लोग ले बोलते हैं हमारा रार्वी चन्डीकड़ एल्पी में वो कोशन था यह हमारा इसरो टेकनीशन टर्नर में आए हुगा कोशन है कि फार हैंड एंड टेनासियस माटेरियल विच टाइप आफ ड्रील इस यूज़ कठोर और दृट सामगरी के लिए किस प्रकार के ड्रील के उपय जो जो गुरू होता है वह कितने अंगल पर होता है तो देखिए जो वी बलाक होता है हमारा नांटी डिघि पर होता है to be a close table आप इस स्टेल प्लांट में वो कोशन है श्यासी नउमझन है कि आपस फोटन सरवादिक होगा यह पेटरोल में क्या हो तो आपस फोटन सरवादिक होगा यह पेट्रोल में क्या हूँ नारमल हेप्टेन द्वारा कि सतासी नंबर कोशन है कि ब्रेक हर्स पांवर इस जिदा पांवर ब्रेक हर्स पांवर कौन सा पांवर होता है जो बेलन के अंदर उत्पादित होता है गरव साथ के कान नॉस्त होता है फलाई वील पर उपलब होता है अथे उस्मा के करान रस्ट होता है यह हमारा है अगा होता है आसी नंबर कोशन है कुई वैग्गानिक प्रयूक्साला में परिवेश्ट आप 273 केलविन पढ़ता है तो डाक्टर के थर्वामीटर में पाठम क्या होगा आप सब्सक्राइब नानवे डिग्री फारेन हाइट माने सो डिग्री फारेन हाइट तो देखिए जो 273 केलविन पढ़ता है अगर उसे हम लोग डिग्री सेल्सियस में बदलेंगे तो वह हमारा कितना आएगा जीरो डिग्री सेल्सियस या इसी को हम लोग बोलते हैं 273 केलविन तो यहाँ पर हमारा यह अंसार करेक्ट हो जाएगा अठासी क्या यहां पर फारेन हाइट पूछा है ना तो हम तो डिग्री में 0 डिग्री सेल्सियस होगा लेकिन अगर फारेन हाइट की बात करेंगे यह हमारा 32 डिग्री फारेन हाइट आता है इसको निकालने के लिए किसी वाइफ टू अब माइनस 32 वाटा 9 इक्वड़ टू क्या आता है कि यह माइनस 273 वाटा 5 होता है यही होता हमारा में फार्मूला इससे हम लोग निकालने तो हमारा 22 डिग्री फारेन हाइट आ जाएगा यहीं अगर बात करें डिग्री सेल्सियस में तो हमारा 0 डिग्र तो उस तरजन परिछन के दरण कौम सी गैस कमापन किया जाता है तो यहां पर हम लोग सी यो टू अरो नो एक्स इन सभी का करते हैं यहां पर हमारा डी अंसर करेक्ट होगा कि हमारे इसलों डीजल मेकनिक में वह कोश्चन है हे नवे नाबर कोशन के सीर कि सुरच्छा के लिए हम लोग किसख आपका है just he सब्सक्राइब हो जाएगा यह और भी दोनों कि एक क्यानवी नाबर कोशन है माल्ड इस्टियल की चिपिंग करते समय च्छानी का जुकाव एंगल कितना रखा जाता है यहां पर हमारा डिया अंसर करेक्ट होगा कि चिपिंग करते समय चिपिंग को कितने एंगल पर पकड़ना चाहिए आपसे चीजल होता है उससे हम लोग जो पकड़ते हैं चालिश डिगरी पर पकड़ते हैं तो यहां पर हमारा चालिश डिगरी के दो मुख्य गटक होते हैं वह आतो है सिल्का और अलमुनियम यह अ हमारा असल दूर्गापुरिस्ट्ल प्लांट में है वह कोश्चन है तो ग्रेनाइट सिल्का और अलमुनियम से मुख्य गटक होते हैं चोरानवी नमबर कोशन है कि टेल इस्टाक को आपसेट करके टेपर टर्निंग की जा सकती है टेल इस्टाक का कौन सभाग आपसेट किया जाता है आपसेट की लंबाई तो टेल इस्टाक को आपसेट करके टेपर टर्निंग की जाती है टेल इस्टेक का जो भग आपसेट किया जाता है वह रहता है कि इस्पिंडल तो यहां पर हमारे अंसर क्रेक्ट हो जाएगा इस्पिंडल कि पंचानबी नंबर कोशन है कि निमने में इसे बेल्ट स्लिप होने का कारण नहीं आप सोने बेल्ट टेंशन कम होना भी यह पुल्य के पिन पर नहां का उना भेंट एक पुल्यoh को अलाइन्मेंट मेंट सहीन न न में यहांपर पर करेक्ट कोशन है तो देखिए फ्रेक्शन हर्स पामवर इस घर्थन हर्स पामवर क्या होता है तो देखिए फ्रेक्शन हर्स पामवर जो होता है यह जो होता है यह हिंडिकेट हर्स पामवर मांस ब्रेक फिल कर्षिंदogen हर्स कार्ण है जाएगा जाए सब्सक्राइब करने का मुख दिस किया है तो मसीन पार्टों में सनेहन परयोग करने का मुख देश होता है वह रहता है मेंटिंग पार्टों के भीच घर्ट्राण को कम करना यह हमारा सेल बेकार और इस्टील प्रवांट में आए वो कोशन था इन्यानवी नंबर कोशन है कि इंजन वाल वे किस दावत की बने होते हैं आप साने कास्ट टैनले से स्टील का साथ विसे सिलाए श्टील तो जो इंज साथ क्रेंग साथ तो किसी आटो मोबाईल में इंजन से पार्वर को पाईए तक पहुंचाने वाले साथ का जो नाम होता है बाया रहता है क्रेंग साथ दोस्तों यहां पर हमारा हंड्रेट कोशन टोटल खतम होता है अगर आपको वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को Thank you.